तो गाइस कल वाले मैच में पैसे कमाने में आपको मजा आया ना? सबको मजा आया, मुझे पता है, ठीक है। तो गाइस आज डब्ल्यूपीएल का ये मैच नंबर आठ है और दोस्तों ये मुकाबला खेला जाएगा यूपी वोमेन्स और गुजरात वोमेन्स टीम के बीच में। दोस्तों ये मुकाबला एक बार फिर आपको बेंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में होता हुआ नजर आएगा। दोस्तों लास्ट वाले मैच में हमने कितना पैसा इन्वेस्ट किया था प्ले स्पोर्ट में आपको पता होगा। लास्ट वाले मैच मैच में मैंने आपसे पहले ही Telegram पे बोल दिया था आज ये मैच मैच दोस्तों बहुत तगड़ा होने वाला है और भाई आज मैं हाई इन्वेस्टमेंट करने वाला हूं। और दोस्तों हमारी टीम में हमने कैप्टन किसको किया था? अमेलिया केर को, जबकि सबकी कैप्टन थी यहाँ पे नेट सीवर ब्रांड थी, हमने उसको वीसी किया। दोस्तों मैं कुछ कॉन्टेस्ट हार गया, किस वजह से? क्योंकि यहाँ पे हेली मैथ्यूज को कुछ लोग कैप्टन करके आ गए थे, वरना भाई हमने सबको हराया लास्ट वाले मुकाबले में। हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट था इक्कीस हजार रुपए और भाई हमारी विनिंग थी लास्ट वाले मैच में छप्पन हजार रुपए, ठीक है। और दोस्तों इसमें से हमारा प्रॉफिट था भाई कितना? चौंतीस हजार रुपए, ठीक है। तो यार इतना बड़ा प्रॉफिट था हमारा लास्ट वाली मैच में। तो यार आज पहले मैच की तरह आज इस मैच में भी आप इसी तरीके से पैसा कमाना चाहते हो तो यार इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखते रहना। और आज मैं आपको बताऊंगा कि आज आपको किस किस को कैप्टन करना है, किसको वाइस कैप्टन करना है। आज दोस्तों दोनों ही लगभग दोस्तों इक्वल टीम है जो आज मुकाबला होने वाला है, ठीक है। और आज इस मैच को मेरे हिसाब से यूपी की टीम पक्का जीतने वाली है। और दोस्तों इस वीडियो को देखने का आपका बहुत बड़ा फायदा यह होने वाला है कि केवल आप वीडियो देखकर ही दस हजार रुपए कमा सकते हो। आपके लिए दस हजार रुपए का फ्री गिव अवे है इस वीडियो में। केवल आपको तीन आसान से सवालों के जवाब देने हैं, बस आपका काम हो गया और आप दस हजार रुपए आसानी से विन कर लोगे। दोस्तों मेरा Telegram चैनल है, जो मेरी विनिंग टीम होती है ना, फाइनल टीम, वो आपको इस Telegram चैनल पे मिलती है। तो आपको क्या करना है बताने की जरूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट दोस्तों जाओ लिंक पे क्लिक करो और Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। टॉस होने के बाद दोस्तों आपको यहीं पर मैं टीम दूंगा, जिस टीम के साथ खुद मैं खेलूंगा, फाइनल टीम मैं आपको इस Telegram चैनल पे दूंगा। तो यार पैसा कमाना है, फटाफट जाओ Telegram को ज्वाइन कर लो जब सभी लोग। ये दोस्तों एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलोर का मैदान है। इसकी Pitch report क्या है आज की? दोस्तों इसकी Pitch report मैं आपको अपनी भाषा बताता हूं, मैं यहां पे नहीं पढ़ूंगा क्या लिख रहा है, ठीक है, मैं आपको बताता हूं। स्टार्टिंग में जो टीम पहले टॉस जीतेगी वो पहले गेंदबाजी करेगी, ये आपको पता है और मैं ही बता रहा हूं आपको, ठीक है। और दोस्तों जो टीम पहले गेंदबाजी करेगी ना उसको यहाँ पे ज्यादा एडवांटेज है और वही आपको मैच को भी विन करते हुए नजर आएगी। और पहली पारी में ज्यादा विकेट गिरेंगे तो आपको पहली पारी में जो टीम गेंदबाजी कर रही है उसके गेंदबाज लेना बहुत जरूरी है। सेकंड इनिंग में गेंदबाजी जो टीम करा रही हो उसके गेंदबाज आप मत लेना, केवल इंपॉर्टेंट गेंदबाज हो उसी को लेना है, बाकी सब गेंदबाज को आज आप आज दोस्तों इस मैच में आपको ड्रॉप करना होगा।
ये दोस्तों इस पिच पे छह मुकाबले खेले गए डब्ल्यूपीएल के, केवल यहाँ पे एक मैच जीती है पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम, बाकी के भाई सभी मैच पांच मैच चेस करने वाली टीम ने जीते हैं। एवरेज स्कोर 140 से 160 है जो कि डिसेंट माना जाता है। हाईएस्ट स्कोर 173 रन जो कि डब्ल्यूपीएल में बहुत बड़ा हो जाता है भाई 173, और 107 रन लोएस्ट स्कोर है। और दोस्तों जो छह मैच खेले गए हैं, छह मैच में से तीन बार तो 150 से नीचे स्कोर हुआ है और भाई दो बार यहाँ पे 150 169 के बीच में स्कोर हमें देखने के लिए मिला है, जबकि 170 189 के बीच में भी हमें एक, एक बार स्कोर देखने के लिए मिल चुका है। ठीक है, तो ऐस ये लास्ट के चार मुकाबले हैं जो इस वाली पिच पे खेले गए हैं। इनमें दोस्तों अगर आप देखोगे तो ये डब्ल्यूपीएल के मैच हैं, सभी जितने मैच हैं सभी डब्ल्यूपीएल के हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखोगे आप मुंबई और यूपी में हुआ था लास्ट वाला मैच, यहाँ पे तीन विकेट मिले पेसर को, पांच विकेट यहाँ पे मिले स्पिनर गेंदबाज को, लगभग बराबर। उससे पहले गुजरात आरसीबी के बीच में मैच खेला गया, पेसर को यहाँ पे मात्र दो विकेट मिले और स्पिनर को यहाँ पे भाई छह विकेट मिले। ठीक है, इस वाले मैच में स्पिनर को ज्यादा विकेट मिले हैं। उससे पहले मुकाबला खेला गया यूपी और दिल्ली टीम के बीच में, यहां पे पेसर को मिले पांच विकेट और भाई स्पिनर को यहां पे मिले पांच विकेट, दोनों को बराबर। उससे पहले गुजरात की टीम ने यहां पे बनाए 126 रन और पहली पारी में पेसर को मिले छह विकेट। मुंबई की टीम ने स्कोर को चेस कर लिया और स्पिनर को यहां पे मिले सात विकेट। लास्ट के चार मैचों का रिकॉर्ड अगर आप देखोगे तो इस पेसर को मात्र 16 विकेट मिले चार मैचों में, जिसमें पहली पारी में पेसर ज्यादा घातक साबित होते हैं और 12 विकेट निकाले पेसर ने। दूसरी पारी में दोस्तों पेसर को आज इस मैच में आप अवॉइड करके चलना, मात्र चार मैचों में चार विकेट हैं, ले दे करके वो एक विकेट मिलता है पेसर को सेकंड इनिंग में। तो स्पिनर की बात करें, तेईस विकेट निकाले लास्ट के चार मैचों में, पहली पारी में स्पिनर ने यहाँ पे अठारह, दूसरी पारी में स्पिनर ने पांच विकेट। मैंने आपको एक चीज बताई थी वीडियो के स्टार्टिंग में जब मैं Pitch report बता रहा था कि दूसरी पारी में यहाँ पे विकेट नहीं नहीं गिरते हैं, तो आप देखो यहाँ पे दूसरी पारी में नौ विकेट गिरे हैं, मात्र नौ विकेट यहाँ पे गिरे हैं दूसरी पारी में लास्ट के चार मैचों में। तो यार ये वीडियो देखने का फायदा होता है और यार जो वीडियो को एंड तक देखेगा उसकी क्लीन स्वीप आज पक्की है भाई। ये दोस्तों दस हजार रुपये का क्वेश्चन है आपके सामने। पहला मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, आज इस मैच में सबसे बड़ा स्कोर कौन सा खिलाड़ी करेगा? दूसरा क्वेश्चन यह है, आज Fantacy में सबसे ज्यादा पॉइंट कौन देगा, चाहे वो गेंदबाजी कराए, बल्लेबाजी करे, विकेट कीपरिंग करे, विकेट कीपर हो बल्लेबाजी भी कर जाता है वो, ठीक है, या ज्यादा विकेट ले जाए। मेरा मतलब कहने का साफ है कि आज Fantacy में सबसे ज्यादा पॉइंट कौन देने वाला है, कैसे भी करके, ठीक है। और लास्ट वाला क्वेश्चन मेरा सिंपल सा है, बहुत ही सिंपल भाई, आज इस मैच को कौन सी टीम जीतेगी? केवल आपको इन तीन सही सवालों के जवाब देने हैं नीचे कमेंट बॉक्स में। नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर तीन लिख के इनका आंसर लिख देना है सामने, ठीक है। और हैशटैग का यूज जरूर करना है। और दोस्तों ऐसा ना हो कि आपने आंसर भी सही दे दिया फिर भी आपको दस हजार रुपये नहीं मिले। आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, इस वीडियो को शेयर करना है और Telegram को ज्वाइन जरूर कर लेना है, तभी आपको मिलेंगे सही आंसर देने के बाद दस हजार रुपये। पेटीएम कैश आपको मिल जाएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। दोनों टीमों में अब तक कुल मिलाकर के डब्ल्यूपीएल में दो मैच खेले गए हैं और दोनों ही मैच भाई यहाँ पे यूपी की टीम ने जीते हैं। गुजरात की टीम यूपी के खिलाफ नहीं जीत पाती है कभी भी। और यूपी की टीम फिलहाल लास्ट वाले मैच में लय में आ चुकी है, मुंबई जैसी धाकड़ टीम को हरा दिया था। गुजरात की टीम ने दो मैच खेले हैं, दोनों ही मैचों में हार करा रही है। ये दोस्तों यूपी की playing 11 है, आपके सामने है। अलीसा एली के साथ आपको किरण नग नवगीरे ओपनिंग करते नजर आएंगे। क्या भयंकर बल्लेबाजी की थी नवगीरे ने लास्ट वाले मैच में, एक तरफा कर दिया था उस मैच को भाई। उसके बाद तालिया मैग्राथ, ग्रेस हैरिस आज इंपोर्टेंट रहेगी। उसके बाद दीप्ति शर्मा, श्वेता सहरावत, दिनेश वृंदा, पूनम और खेमनार, सोफी क्लस्टन, राजेश्वरी गायकवाड़, अंजलि शेरवानी। ये दोस्तों playing 11 रहने वाली है यूपी बो यूपी वुमेन्स टीम की। इसमें जो भी चेंजेस होगा आपको बता दूंगा टॉस के बाद Telegram पे। अलीसा अली का रिकॉर्ड रिकॉर्ड देखो आप, रिसेंट फॉर्म तेईस तेरह पांच सात, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है। हेड टू हेड में दो मैचों में मात्र उन्नीस रन है। हेड टू हेड में दोस्तों इतना अच्छा नहीं खेलती है। वैनू पे तीन मैचों में इक्यावन रन है। फिलहाल दोस्तों रिसेंट फॉर्म आप कह सकते हो, रिसेंट फॉर्म को देखते हुए इसको अपनी टीम में आप पक्का लेना, ड्रॉ मत करना भाई। किरण के देखो आप सत्तावन रन, उससे पहले भाई लगातार फ्लॉप थी, केवल यहाँ पे आप तैंतालीस रन की इनिंग को हटा दो तू। पर दोस्तों ये ओपन करने आ रही है तो यार लेना बहुत जरूरी है, खास तौर पे जब यूपी की टीम अगर टॉस जीत करके पहले गेंदबाजी कराए और बाद में बल्लेबाजी करने के लिए आए, चेस करने के लिए आए, और किरण फिर बाद में बल्लेबाजी करेगी तो ज्यादा घातक साबित होगी। उस कंडीशन में आप ड्रॉप मत कर देना। और पहले बल्लेबाजी करे यूपी की टीम तो आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। दो मैच खेले हेड टू हेड में, उनतीस का एवरेज है, सत्तावन रन है। इस मैदान पे तीन मैचों में अड़सठ रन है, तेईस का एवरेज है, ठीक ठाक सा कह सकते हो आप। तालिया मैकग्राथ रिसेंट फॉर्म बहुत खराब चल रही है, इतनी अच्छी नहीं है भाई। यहाँ पे इस मैच में जरूर अच्छी थी, चौवालीस रन तीन विकेट थे। यहाँ पे दोस्त यहाँ पे भी ठीक है, बाईस रन एक विकेट है, बट लास्ट वाले मैच में कुछ कमाल नहीं किया, गेंदबाजी नहीं कराई यार, कमाल क्या घंटा करेगी। यहाँ पे देखो आप हेड टू हेड में दो मैचों में सत्तावन रन है और भाई एक विकेट है हेड टू हेड में। वेन्यू पे दो मैचों में मात्र चौबीस और तीन मैचों में चौबीस रन है और भाई एक विकेट है मात्र। ग्रेस हैरिस का देखो आप अड़तीस रन बाद एक विकेट, सत्रह, उससे पहले अड़तीस रन एक विकेट, मतलब रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक चल रही है, ठीक ठाक नहीं बहुत अच्छी चल रही है। हेड टू हेड में देखोगे तो दो मैचों में एक सौ तेरह रन है। कितने भाई सुन लो ध्यान से, दो मैचों में एक सौ तेरह रन और विकेट लेस है, बट बल्लेबाजी बहुत अच्छी करती है सामने वाली टीम के खिलाफ ये बंदी।
यहाँ पे देखो वेन्यू पे तीन मैचों में तिरानवे रन है, तो भाई वेन्यू पे बहुत अच्छा है और एक विकेट भी है। तो यार ग्रेस हैरिस सबसे सेफ कैप्टन है आज इस मैच में। दीप्ति शर्मा सत्ताईस रन एक विकेट, पांच रन जीरो विकेट और यहाँ पे तेरह रन एक विकेट, चौदह रन एक विकेट। हेड टू हेड में देखोगे तो दो मैचों में और कितने रन है, सत्रह, मगर विकेट यहाँ पे दो हैं। तो यार दीप्ति शर्मा अच्छा गेंदबाजी कराती है सामने वाली टीम के खिलाफ। इस मैदान पे भी देखोगे तो तीन मैचों में पैंतालीस रन है और दो विकेट भी हैं, तो दीप्ति शर्मा को भी आप लेना अपनी टीम में, कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना। श्वेता सहरावत लगभग सभी की टीम मिलेगी, बट दोस्तों आज ये फ्लॉप होने के चांसेस के बहुत ज्यादा हैं। पैंतालीस रन इकतीस रन उससे पहले फ्लॉप है। इस मैदान पे हेड टू हेड में दोस्तों एक मैच खेला उसमें मात्र पांच रन की पारी है, बस ओनली पांच रन। मैदान पे देखोगे तो दो मैचों में छिहत्तर रन अड़तीस का एवरेज है, मैदान पे बहुत अच्छा है। दिनेश वृंदा केवल आप मिनी ग्रैंड लीग ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में ड्रॉप कर देना, सीधा सा ड्रॉप कर देना। और दोस्तों उसके बाद पूनम खेमनार देखो दस रन जीरो विकेट बारह है, मतलब रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक सी कह सकते हो आप। हेड टू हेड में एक मुकाबले मात्र दो रन है और वेन्यू पे दो मैचों में मात्र बाईस रन है और जीरो विकेट है, तो यार आप ड्रॉप करके चल सकते हो। सोफी क्लस्टन मस्ट पिक है, चाहे टीम पहले गेंदबाजी कराए बल्लेबाजी करे, मस्ट पिक है भाई। एक विकेट एक विकेट एक विकेट, दो विकेट दो विकेट, तीन विकेट और zero wicket. Head to head में दो मैच खेले हैं, तीन विकेट हैं, मैदान पे तीन मैचों में तीन विकेट हैं, बहुत अच्छा है। Rajeshwari Gayakwad एक wicket zero wicket, दो विकेट दो विकेट, एक wicket zero wicket. Head to head में दो मैचों में दो विकेट, मैदान पे तीन मैचों में तीन विकेट, तो वो ले दे करके एक विकेट यहाँ पे ले देगी, दे देगी आपको और पैंतालीस चालीस पॉइंट देके जाएगी राजेश्वरी गायकवाड़। खासतौर पे घातक साबित जब होगी जब यूपी की टीम पहले गेंदबाजी कराती है उस कंडीशन में तो, वरना फिर आप ड्रॉप कर देना अगर बाद में गेंदबाजी कराए तो। फिर अंजलि शेरवानी एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट एक विकेट, वही चल रहा है, एक एक विकेट इसका। दो मैचों में हेड टू हेड में दो विकेट है, मैदान पे एक मैच में एक विकेट है और डब्ल्यूपीएल में इतना अच्छा नहीं है, दस मैचों में मात्र पांच विकेट है, तो ड्रॉप करके चल सकते हो। ये दोस्तों गुजरात वुमेन्स की पॉसिबल playing 11 है। बेथ मुनी के साथ आज आपको ओपनिंग करती नजर आएंगी हरलीन देओल, उसके बाद फोबी लिचफील्ड आएगी, खतरनाक बल्लेबाज है भाई, दो मैचों से फ्लॉप है, लोवा इसको आज इग्नोर करेंगे और अपनी टीम में ड्रॉप करके आएंगे। बट यार आज ये गेम चेंज कर देगी पूरा, इस बात को ध्यान रखना, आप सभी लोग देख लेना क्या कहा था अमित भाई ने। वेदा कृष्णमूर्ति, एस्ले गार्डनर, दयालन हेमलता, फिर दोस्तों ये क्या नाम है इसका भाई, कैथरीन ब्रेस, फिर स्नेह राणा, लीता हुहू, तनुज कंवर और या क्या नाम है इसका, मेघना सिंह। तो यार ये पॉसिबल playing 11 है, इसमें कोई चेंज होगा तो आपको बता दूंगा Telegram पे। बेथ मुनी का रिसेंट फॉर्म देखो, ठीक ठाक है, बहुत अच्छा है।
हेड टू हेड पहली बार खेलेगी, मैदान पे देखोगे तो दो मैचों में मात्र बत्तीस रन है, सोलह का एवरेज है। बट यार आज मुझे इससे उम्मीद है कम से कम चालीस प्लस ये रन बनाए, और मुझे दिख ही रहे हैं इसके रन, बहुत तगड़े तरीके से क्लियर दिख रहा है कि आज ये चालीस प्लस रन बनाने वाली है पक्का। हरलीन देओल देखो आप बाईस आठ एक सतहत्तर पच्चीस छह, अच्छी पिक हो सकती है अगर ये टीम चेज करे तो। दो मैचों में पचास रन है हेड टू हेड में, पच्चीस का एवरेज है, मैदान पे पंद्रह का एवरेज है, मात्र दो मैचों में तीस रन है। तो यार आप ड्रॉप कर देना अगर ये टीम पहले बल्लेबाजी करे तो, चेज करे तो पक्का लेना। फिर फोबी लिचफील्ड रिसेंट फॉर्म देखो बहुत गंदी चल रही है भाई, बहुत ही गंदी है। लास्ट के चार मैचों में तो डबल डिजिट में स्कोर ही नहीं है भाई। हेड टू हेड में पहली बार खेलेगी, मैदान पे दो मैचों में मात्र बारह रन छह का एवरेज है, तो बहुत से लोग इसको ड्रॉप करेंगे। आज ये खतरनाक साबित हो सकती है, बट ग्रैंड लीग में सीधा कैप्टन कर देना आज लिचफील्ड को, आपको पक्का बता रहा हूं। कृष्णमूर्ति रिसेंट फॉर्म बहुत खराब है और हेड टू हेड में पहली बार खेलेगी, मैदान पे दो मैचों मात्र नौ रन है, पांच का एवरेज है, ड्रॉप करके चल सकते हो। Ashleigh Gardner सात रन एक विकेट, पंद्रह रन जीरो विकेट, उसके बाद पैंसठ रन दो विकेट और फिर एक run zero wicket. Head to head में देखोगे आप दो मैचों में पिचासी रन है, बहुत अच्छा है, छियालीस का एवरेज है और एक विकेट भी है। मैदान पे दो मैचों में बाईस रन है, ग्यारह का एवरेज है और एक विकेट है, मैदान पे भी ठीक ठाक है। तो यार आज एशले गार्डनर को मैं वीसी कर सकता हूं अपनी टीम में या कैप्टन भी कर सकता हूं, और ये टीम पहले गेंदबाजी कराएगी उस कंडीशन में तो। दयालन हेमलता इकतीस रन, उससे पहले सत्तावन, फिर दोस्तों उससे पहले बिल्कुल फ्लॉप। हेड टू हेड में दो मैचों में अठहत्तर रन है, ठीक है, तो ठीक ठाक है, हेड टू हेड में अच्छा खेलती है। पहले बल्लेबाजी करिए टीम तो पक्का लेना। वैन्यू पे देखो केवल ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग की बात नहीं कर रहा हूं, कोई भाई यहाँ पे स्मॉल लीग में ले ले इसको, फिर एक तरफा भाई हार सकते हो आप। वैन्यू पे देखो दो मैचों में चौंतीस रन है, तो यार ठीक ठाक खेल लेती है। कैथरीन ब्रेस तीन रन जीरो विकेट, उससे पहले पच्चीस रन एक विकेट, अड़तालीस रन एक विकेट। आज दोस्तों कम से कम दो विकेटें निकालने वाली है अगर गुजरात की टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो। पहली बार खेलेगी हेड टू हेड में, मैदान पे दो मैच खेले हैं, अट्ठाईस रन है, चौदह का एवरेज और एक विकेट है। स्नेह राणा केवल आप मिनी ग्रैंडली ग्रैंडली में ट्राई करना, हेड टू हेड में एक मैच में और भाई नौ रन है बस, और मैदान पे दो मैचों में जीरो विकेट है, कोई विकेट लेस विकेट लेस गई है। लीता who zero wicket एक विकेट, सड़सठ रन जीरो विकेट एक विकेट, दो विकेट जीरो विकेट, सॉरी हाँ एक विकेट। हेड टू हेड पहली बार खेलेगी, मैदान पे दो मैचों में ले दे करके वो एक विकेट है बस। पहली इनिंग में ज्यादा अच्छी साबित होगी, गेंदबाजी कराती है टीम गुजरात तो, वरना फिर ड्रॉप कर देना सेकंड इनिंग में अगर गुजरात टीम गेंदबाजी कराए तो। तनुजा कंवर एक विकेट, अट्ठाईस रन दो विकेट, एक विकेट जीरो विकेट, दो विकेट एक विकेट। हेड टू हेड में बहुत बेकार है, दो मैचों मात्र एक विकेट है। वैन्यू पे ठीक ठाक है, दो मैचों में तीन विकेट है, तो यार आप ले सकते हो अगर टीम पहले गेंदबाजी कराती है तो उस कंडीशन में।
मेघना सिंह जीरो विकेट जीरो विकेट, केवल आप grand league mini grand league में ट्राई करना है इसको, स्मॉल लीग में ड्रॉप कर देना। और दोस्तों ये मेरी टीम है स्मॉल लीग की। विकेट कीपर में अलीसा हेली के साथ मैंने बेथ मुनी को ट्राई किया हुआ है, आप चाहो तो किसी एक को ड्रॉप कर देना, पर दोस्तों ड्रॉप करना घातक साबित हो सकता है। तो भाई मैं दोनों के साथ जाऊंगा विकेट कीपर वाले सेक्शन से। ग्रेस हैरिस लिचफील्ड को मैंने लिया हुआ है बल्लेबाजी वाले सेक्शन से। ऑलराउंडर में दीप्ति शर्मा, ताइलिया मैग्राथ और ब्रेस और गार्डनर मैंने लिए हुए चार ऑलराउंडर। गेंदबाजी में सोफी इक्लस्टन, गायकवाड़ और तनुजा कंवर मैंने लिया हुआ है, ठीक है। आज दोस्तों मेरी यहाँ पे कैप्टन है कौन, मैं दोस्तों ग्रेस को कैप्टन करूंगा, ठीक है, ग्रेस नहीं यार, हैरिस को मैं कैप्टन करूंगा और गार्डनर को मैं करूंगा यहाँ पे वीसी। फिलहाल मैंने गार्डनर को कैप्टन किया हुआ अपनी टीम में और वीसी किया हुआ है ग्रेस हैरिस को। तो यार ये मेरी अभी इनिशियल टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी Telegram पे टॉस के बाद। तो फटाफट जल्दी जाओ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। फाइनल टीम लेने के लिए, विनिंग टीम लेने के लिए, पैसा कमाने के लिए ज्वाइन कर लो Telegram को यार, जल्दी जाओ फटाफट, चलो।